एक employee का boss के husband के साथ affair हो जाता है इन दोलोंने एक दूसरे से बदला लिने की कोशिश की पर यह बहुत ही ज़्यादा out of control हो क्या Hello friends, आज मैं आपको passion ए 2012 की एक Hollywood Thriller movie explain करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग turns आते हैं और इसकी ending भी बहुत twisted है तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजिए अब बिना किसी दरी के explanation स्टार्ट करते हैं Movie स्टार्ट होती है और हम अमारी main characters क्रिस्टीन और Isabella को देख सकते हैं ये दोनों मिलकर एक एड पर काम कर रहे थे एक एड एजनसी में क्रिस्टीन और Isabella की boss है जिस एड पर ये work कर रहे थे ये दोनों को पसंद नहीं आई काम करते वोग थोड़ी सी drink वेगरा भी करते हैं ये दोनों एक दूसरे की अच्छी friends बन गई थी जब क्रिस्टीन का husband डर किया आया तो Isabella यहां से चली जाती है जाने से बहले क्रिस्टीन ने Isabella को उसका scar gift किया बाहर बहुत ही थंड थी और वो उसके लिए care करती थी रात में सोते वक्त Isabella को और एक ad का idea आया वो अपने assistant को घर पर बुलाती है और इस ad को shoot कर लेते है अगली दिन ये advertisement वो Christian को दिखाती है Christian को यह बहुत ही जादा पसन आई actual में Christian जाकर London में इसका presentation देने वाली थी पर वो कहती है कि अब तुमें इसके बारे में सब कुछ पता है तो Isabella की वो भीजने वाली थी Isabella भी इसके लिए excited हो जाती है जब उपने client से मिली तो client को भी बहुत ही अच्छा लगा था Isabella की assistant डानी उससे बहुत पसन करती थी उसके साथ time spent करना चाहती थी आज इनका presentation जल्दी हो कया था तो वहती है कि हम dinner के लिए जा सकते है कुछ shopping कर सकते है पर Isabella ने उसे मना कर दिया Isabella कहा पर जाती है इस पर डानी ने नजर रखी तो डानी नोटिस करती है Isabella डग से मिल रही थी जो कि क्रिस्टिन का husband है उन दोनों में affair चल रहा था रात में दोनों intimate हो जाते है intimate होते बग डग ने एक वीडियो भी शूट किया था इसके बास हम देखते हैं कि Isabella फिर से क्रिस्टिन के पास आ चुकी है क्लाइन के साथ इन तीनों की meeting चल रही थी अगर सब कुछ ठीक हो तो जिसने ad create किया है उसे नियॉयोक में जाने का chance मिलेगा इनकी client के साथ meeting बहुत ही अच्छी होती है पर क्रिस्टिन ने इस advertisement का पूरा credit ले लिया उसने Isabella के बारे में कुछ भी बात ही नहीं की Isabella उसे बुछ थी एक तुमने ये क्यों किया क्रिस्टिन ने कहा कि एक game होता है इसमें आपको जब opportunity मिले तब आपको ले लेनी चाहिए आपको इसी तरीके से लोगों का potential यूज करना पड़ता है और तुम्हें क्या फरक पड़ता है फाइनली हमारी team जीच चुकी है ये एक teamwork है Isabella इस बात से upset तो थी पर इस बात को जाने देती है जब डानी को पता चला कि हुआ क्या है तो new ad लेकर वो Isabella के पास आई तो गहती है उन लोग को actual में पता ही नहीं कि तुम्हारा vision क्या था सारी चीज़े वो change कर रहे है इस बात को भी Isabella ignore कर देती है नेक सीन में हम देखते हैं कि आज रात Isabella और क्रिस्टिन ये दोने एक fashion show में आये हुए थे Isabella को एक shoes बहुत पसंद आये जो क्रिस्टिन उसके लिए buy कर लेती है अब इसके बात ये दुनों party में जा रहे थे क्रिस्टिना कहती है तुम मुझे अपनी आप की याद दिला दियो मैं भी तुम्हारी दर आई थी पर इसके बाद मेहनत करकर मैं इस मुकाम पर बहुच चुकी हूँ party पर बहुचने के बाद क्रिस्टिना इसावेल को एक client से बात करने के लिए दिया उसने कहा कि अगर इस client को तुम convert कर पाओ तो इसका account में तुमें दे दूंगे यह इसावेल के लिए एक बहुत ही अच्छी अपोजिनेटी थी इस पार्टी में डग भी क्रिस्टिना पर cheat करता है क्रिस्टिना जब घर पर चली के तो डग और इसावेले दुनों एक साथ घर पर जाते है डग ने उस से कहा कि क्रिस्टिना जिस तरीके से लगती है उस तरीके से हैं नहीं वह बहुत ही dangerous है उसे लोगों के साथ खेल खेलना अच्छा लग यह बात सुनकर इसावेला शौक होके वो उसे आई लव यू नहीं कहती क्रिस्टिन ना ने फिर उसे एक स्टोरी बता है वो कहती है मैं जब छोटी थी तो मेरी ट्वीन सिस्टर भी हुआ करती थी हम दोनों के पास एक छोटी सी बाइसिकल थी मेरी सिस्टर यह बहुत ही अच उसकी इस एकसिड़न में डेथ हो गई थी इसके बाद मेरे पैरेंस ने मुझे कभी भी आई लव यू नहीं कहा यह सब सुनकर इसावेला क्रिस्टिन को आई लव यू कह देती है यह दोना एक दूसरे को हक करते है इसावेला ने क्रिस्टिन को सहारा दिया थोड़ी देर म कि मैं सारे पैसे वापस कर दूँगा मुझे सिर्फ एक दो मन चाहिए पर क्रिस्टिन इस बात के लिए मानने के लिए रेड़ी नहीं थी नेक्सीन में इसावेल को अपनी सेग्रेडरी से पता चला कि उसके एड़ बनने नहीं वाली है उसमें क्रिस्टिन ने बहुत सारे इस वज़े से क्लाइट को पसंद नहीं आ रही थी लिफ्ट में जब डर्क और इसावेला मिले तो डर्क उससे कहता है कि शायद क्रिस्टिन को हमारे बारे में पता है वो मुझसे बदला लेना चाहती है अब हम दोनों कोई भी रिलेशनशिप नहीं रख सकते हैं यहां लि क्लाइट इस बात से बहुत ही खुश था नेक्स देंग इन सब की मीटिंग होती है अब नियॉक जाने के लिए क्रिस्टिन को छोड़कर वो इसावेल को चूज करते हैं इस बात से क्रिस्टिन को बुरा लगा इसावेल गयती है मुझे भी तुमारे जैसे ऑपरचुनिटी मिली और मैंने इसको पा लिया यह सिर्फ बिजनेस है डग आज इसावेला को बहुत ही मिस कर रहा था उसे कॉल कर गया क्रिस्टिन ने उसके साथ जो भी किया इसके बारे में सब कुछ उसे बता देता है क्याता है कि वो बहुत ही डेंजरस है इसावेला ने कहा कि उसके डग और इसावेला जो इंटिमेट हो रहे थे यह वीडियो इसावेला को दिखाती है इस बात से वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गई पार्किंग में अपनी गाड़ी को भी ठोक देती है वो बहुत रोई है नेक्स डे डैनी इसावेला के पास आये वो कहती है डग न जग इंप्लाइस के सिक्रिटी फुटेज वो दिखा रही थी जैसे कि कुछ लोग क्लाइन की मिटिंग के बाद बहुत ही जादा गुसा हो जाते है यह सारी क्लिप्स इसमें थी कल रात इसावेला ने गुसे में अपनी गाड़ी को ठोक दिया था वो वही रोने लग गई यह भी क्लिप उसने पूरे ऑफिस के सामने दिखाई इसावेला को इंबरस करना चाहती थी वो डिस्टब हो गई और थोड़ी सी जादव स्लिपिंग पिल वो ले ले दिया अगली दिन क्रिस्टिन ने इसावेला को अपने ऑफिस में बुलाया वो गयती कि दुमने मुझे इसा गैसा इमेल बेजा इसमें लिखा है कि मैं कभी भी तुम्हें छोड़ूंगी ने मैं तुमसे रिवेंज लूँगी एक्च्वार में इमेल क्रिस्टिन ने इसावेला का कॉम्पिटर से खुद लिखा था अब वो उसे फायर करना चाहती थी इसावेला गुस्सा होकर क इसा क्यों करूंगी क्रिश्टिन आगर तुमने नहीं किया तुम्हें कहूंगी कि तुमने मुझे सेक्शली असौल्ट किया है मैं यहा की बौस हूँ सब लोग मेरी बात मानेंगे डैनी इस बात से डिस्टब होगी आज रात क्रिस्टिन आके यहाँ पर पार्टी थी और इसावेला एक प्ले दिखने के लिए गई इस पार्टी में ड्रंक होकर डर्क वहाँ पर पहुच जाता है सब के सामने तमाशा खड़ा करने की कोशिश करता है इस बात को क्रिस्टिन ने कंट्रोल कर लिया था अचानक से क्रिस्टिन की घर बर कोई मास्क लगा कर आया और इस उ मार देता है राद में इसावेला बहुत ही डर कर उठी उसे लगा कि यह सब उसका सपना है पर यह एक्च्वल में हुआ था उसके डौर पर नौक आई तो पुलीस की थी पुलीस को लगता है कि इसावेला ने सब कुछ किया है मर्डर सेन पर उसका स्कार्फ हुने मिल आज राद इसावेला ने बहुत सारे स्लिपिंग बिल्स ली थी तो क्या बात कर रही थी उसे ही समझ में ने आ रहा था पुलीस को सारे सबूद ही इसावेला के खिलाफ ही लगते उसने उसे बहुत बार पूछा तो फाइनली इसावेला इसके लिए हा कह देती है यहाँ उ इस वाजे से मैं कुछ भी बोल सकती थी यह जाकर वे फिर से जस से बात करते हैं क्रिश्टिना कहती कि मेरा स्कर्फ इस तरीके से फटा हुआ नहीं था वो अब भी घर पर होगा मैंने मर्डर नहीं किया है पुलिस विवाद है वो कहते हैं कि तुमने क्रिश्टिना को धम की ही थी इसका इमेल उसके पास है इसापयला इस पर देट दीखती है उसने का कि इस डेट के बाद ही नेक्स डे उसने मुझे बहुत ही जलील किया था अगर आपने सब लोगों से बात की तो वो भी कहेंगे एक ही मांग रही थी कहती है मुझे घर जाने दो वहाँ पर मैं स्कार्फ ढूंड लूंगी फिर सब पुलीस वगरा मिलकर फिर सही इसकी करते है क्रिस्टिना उस रात बैले देखने के लिए गई हुई थी वहाँ पर सीट की वज़े से कुछ लोगों से उसका जगड़ा हुआ था इस वज़े से ठेटर के एक इंप्लॉई को उसके बार में पता था इससे प्रूव होता है कि उस रात वो बैले देखने के लिए सकाफ ढ़ने के लिए तो इसावेला सकाफ ढ़ने का बहुत कोशिश करती है पर ढूंड नहीं पाती है यहाँ पर पुलीस को एक फाइल मिली जिससे पता चलता है रिद ने कमपनी से पैसे चुराय थे पुलीस इसावेल से कहते है तुमने इसके बारे में हमें बताया क्यों नहीं एक evidence है डग ने क्रिस्टिन को मारा हो सकता है इसावेला ने कहा कि वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा इस वज़े से मैं तुम्हें बताया नहीं था इसावेला को फेसे जेल में डाल दिया गया था उसके सेकरेटरी डानी उससे मिलने के लिए आई वो डानी से गहती है मेर शक टर्क पर जाता है पुलिस ने उसके घर के तलाश ली गाड़ी में खुन से लटपत एसकार पुन मेलता है और यह सकार फटा हुआ भी था सारा murder का blame यह डर्क पर आ जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि इसावेला फ्री होके इसका celebration वो डानी के साथ कर रही थी वो डानी इस बात से डिस्टर होके कहती है मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया इसावेला ने उसे strictly मना कर दिया डानी ने कहा कि मुझे पता है कि तुमने क्या किया है तुम्हारी यह जो sleeping pills है यह fake है मैंने एक बार इसे गलती से ले लिया था पर मुझे कुछ भी नह नहीं हुआ जिस रात क्रिस्टिन का मर्डर हुआ उस रात मैंने तुम पर नज़र रखी थी तुमने जान बुछ कर बैले में फाइट की थी ताकि लोगों को लगे कि तुम वहाँ पर रही थी स्टोर में जाकर तुमारे पास जिस तरीके से स्काफ था उसी तरीके से और ए मेरी नहीं बनी तो मैं सारी रेकॉर्डिंग पुलिस ऑफिसर को भीज दूगी इसके बात एक सेकंड में इसावेला भी पलट गई वो भी डैनी से आई लव यू कहती है यह दोनों वे रिलेशन्शिप में आ गए थे नेक सेन में हम देखते है कि क्रिस्टिन का फ्यूनरल इस फ्यूनरल पर उसकी ट्फिन सिस्टर भी आई हुई थी जैसा डग ने इसावेला से कहा था क्रिस्टिन बहुत ही मैनोपिलिट्य है और तुम्हें कुछ भी जूटी स्टोरी सुना रही है यह बात सही थी क्रिस्टिन की स्टेप सिस्टर अब भी जिन्दा थी वीडियो ये प्रोमो कोड भी आप यूज कर सकते हो लिंक या प्रोमो कोड से अगर आप साइन अप करते हो तो आप जो भी डिपोजिट करोगे उस पर 130% एक्स्टा बोनस आपको मिलेगा तो जाकर एक बार इस वेबसाइट को ज़रू चेक कीजिएगा मैं तो आपसे फ्री के मैचे यहाँ पर ही देखूंगा फिर से वीडियो में आगे बढ़ते हैं एक रहाज जब डैनी और इजाबेला सोई हुए थे तो डैनी का वो सीक्रेट मोबाइल बजने लग जाता है इसी मोबाइल में उसने एविडेंस चुपा हुआ था अगर इजाबेला को मोबाइल मिल जात था एक लिए पुलिस ऑफिसर को चली गई हम देखते कि क्रिस्टिन की सिस्टर इजाबेला के पास है उसे गला घोटकर वो बेहोश कर देती है जब क्रिस्टिन को होश आया तो बहुत ही देर हो चुकी थी डैनी की डेड़ वाड उसके पास पड़ी थी और पुलिस को सब क कुछ पता है उनके पास उसके खिलाब सबूत भी है इसी वज़े से उसका सच सामने आ चुका है अब उसने जो भी क्या इसके सजा उसे भूगत नहीं पड़ेगी अगर हम इस मूवी में देखे तो डैनी इसाबेला और क्रिस्टिना ये तीनों इविल क्यारेटर्स थे एक बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक नमों के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया